नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको यहाँ पर साधारण साधारण बॉर्डर बनाने बताने जा रही हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर हम एक साधारण सा बॉर्डर बनाने के लिए आपको बताएंगे जो बहुत ही आसान है और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। ये सीखने के लिए अभी बहुत ज़रूरी है, ये बेसिक ज्ञान है और ये अगर किसी को बॉर्डर बनाने नहीं आता है तो वो स्वेटर नहीं बना सकता है। इसलिए सबसे पहले बॉर्डर बनाना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई पर कुछ फंदे डाल रखे हैं। ये फंदे मैंने डालने के लिए पहले वीडियो में बता चुकी हूँ कि किस तरह से फंदे डालने हैं। आप फंदे डालने वाले वीडियो देख लीजिए और आसानी से इसमें फंदे डालने की विधि को सीख लीजिए। और फंदे डालने के बाद आप जो है यहाँ पर बॉर्डर बनाने के लिए सीखें। बॉर्डर बनाने के लिए सीख जाएंगे तो आप आसानी से कोई भी स्वेटर बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम इसको बॉर्डर को बनाने, यहाँ पर हम फंदे जो डाले हैं इसमें हम पहली पहली सिलाई जो बिनेंगे उसको इस तरह से बिनेंगे। पहला घर जो है, पहला फंदा यानी कि घर, इसमें हम इस तरह से डालेंगे सिलाई को। और जो हमारा एक धागा है, देखिए यहाँ पर जो दो धागा वाला है, एक धागा वाला है, तो एक धागे को जो एक धागा वाला जो है इसी से हमें बिनना है। तो इसको ऐसे करके रोटेट कीजिए नीचे से, देखिए ऐसे नीचे से रोटेट कीजिए और इसको ऐसे वापस निकाल लीजिए। एक घर बन गया। अब धागे को अपनी ओर कीजिए, आगे की ओर, और एक ऐसे डालिए, एक ऐसे देखिए बीच से ऐसे अपनी ओर डालना है और इस पे इस तरह से रोटेट करके इसको वापस निकाल लीजिए। फिर धागे को पीछे कीजिए और इसको जो है इस तरह से डालिए और ऐसे निकाल लीजिए। इस तरह से पूरी सिलाई बुन लीजिए। इस तरह से देखिए धागे को आगे की ओर कीजिए और एक घर उल्टा बुन लीजिए, इसको हम उल्टा कहते हैं। फिर धागे को पीछे कीजिए, एक घर सीधा बुन लीजिए। इस तरह से हम पूरी सिलाई में बुनते जाएंगे। देखिए एक घर उल्टा और एक घर सीधा, इसको हम कहते हैं उल्टा और सीधा। ये एक घर उल्टा और एक घर सीधा, ये हम पूरी सिलाई में बिनेंगे इस तरह से। देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई उस तरह से बिन लिए हैं। अब हम उल्टे की तरफ से बिनेंगे। उल्टे की तरफ से हमें पूरी सिलाई उल्टा बनाना है। तो पहला घर को हम उतार लेंगे तो ये हमारा चेन बनेगा। तो ये पहला घर उतार लिए और दूसरा घर इस तरह से हम उल्टा बनाएंगे, यानी कि धागे को बीच से, सिलाई को बीच से डालेंगे, धागे को ऐसे रोटेट करेंगे और वापस निकाल लेंगे। इसको हम उल्टा कहते हैं। पिछली सिलाई पूरी उल्टा, देखिए हम यहाँ पूरी सिलाई उल्टा बना लिए हैं। अब हम सीधे के तरफ से उसी तरह प्रोसेस करेंगे जैसे हम पहले बनाए थे, उसी तरह हम बनाएंगे। देखिए एक घर को उतार लेना है, फिर धागे को आगे की ओर करना है और एक घर उल्टा बीन, फिर धागे को पीछे की ओर करेंगे और एक घर सीधा बीन लेंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई बनाते जाएंगे और इसी तरह से हम आगे का पूरा प्रोसेस करते जाएंगे। दोस्तों जब आप पूरा बॉर्डर बना लेंगे तो इस तरह से दिखेगा। ये बहुत ही खूबसूरत दिखता है और बहुत ही गपस जैसा, मतलब कि यानी कि ये मजबूत जैसा बन जाता है और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और ये स्वेटर को टाइट बना करके रखता है। तो दोस्तों अगर <clears throat> आपको ये पूरा मैंने वीडियो देखा बता दिया है, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, Subscribe करें और जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.